नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू Sports Knowledge. तो गाइस आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आईएसएल 2021 से रिलेटेड और भी कुछ नए और इंपॉर्टेंट ट्रांसफर अपडेट के बारे में। लेकिन गाइस उससे पहले एक और बात की, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो या फिर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके साथ में जरूर नोटिफिकेशन बेल को भी ऑल पर सेट कर लेना, ताकि आगे जाकर भी आईएसएल 2021 से रिलेटेड हर एक जानकारी आपको हमारे चैनल पर मिलता रहे। तो चलिए अब बिना किसी देरी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस आज का हमारा सबसे पहला अपडेट निकल कर आया है मुंबई सिटी एफसी की तरफ से। तो मुंबई सिटी एफसी ने यहाँ पर ऑफिशियली कंफर्म साइनिंग कर लिया है सिडनी एफसी का striker Adam le Fronde को। तो guys Adam le Fronde England से बिलोंग करते हैं, एज है 33 और ये खेलते हैं मेनली striker के पोजीशन में। इन्होंने गाइस अपना क्लब करियर में इंग्लिश चैंपियनशिप के अंदर Cardiff City, Bolton Wanderers, Stockport FC और विगन एथलेटिक जैसे कई बड़े बड़े क्लबों की तरफ से टोटल 234 मैचेस खेला है, जहां पे उन्होंने 100 से भी ज्यादा गोल और 22 असिस्ट किया है। उसके बाद प्रीमियर लीग के अंदर भी इन्होंने वोल्व्स के तरफ से टोटल 34 मैचों में 12 गोल और 2 असिस्ट किया है। और लास्ट दो सीजन से ये खेल रहा था सिडनी एफसी की तरफ से ऑस्ट्रेलियन ए लीग के अंदर, जहां पर उन्होंने सिडनी एफसी की तरफ से 53 मैचों में 36 गोल और 2 असिस्ट किया है। उसके बाद एएफसी चैंपियंस लीग के अंदर भी इन्होंने सिडनी एफसी की तरफ से सात अपीयरेंस में तीन गोल्स लगाया है। और 2018 से ये खिलाड़ी ऑस्ट्रेलियन ए लीग के अंदर सिडनी एफसी की तरफ से अपने करियर का बेस्ट फॉर्म में है। तो वहीं से इनको Mumbai City FC officially confirm signing कर लिया है एज ए लोन के तौर पर। और अब Adam le Fronde आईएसएल 2021 के अंदर मुंबई सिटी एफसी की तरफ से खेलते हुए नजर आएंगे। और गाइस यहाँ पर Adam le Fronde आईएसएल 2021 के लिए मुंबई सिटी एफसी की तरफ से एक बहुत ही बढ़िया साइनिंग है। नेक्स्ट अगर बात किया जाए Northeast United FC के बारे में, तो गाइस Northeast United FC ने यहाँ पर ऑफिशियली कंफर्म साइनिंग कर लिया है two time I League winning defender Ashutosh Mehta को। तो गाइस Ashutosh Mehta एक उनतीस वर्षीय इंडियन डिफेंडर है जो मेनली राइट बैक के पोजीशन में खेलते हैं और इससे पहले इन्होंने आईएसएल के अंदर FC Pune City, Mumbai City FC और एटीके के तरफ से खेला है। और इसके अलावा गाइस आइजोल एफसी की तरफ से 2017 में इन्होंने आई लीग ट्रॉफी जीता है और last year Mohun Bagan athletic club की तरफ से भी आई लीग चैंपियन बन चुका है। तो इनको गाइस यहाँ पर ऑफिशियली कंफर्म साइनिंग कर लिया है Northeast United FC और आप अगले सीजन आईएसएल के अंदर Ashutosh Mehta हमें Northeast United FC की तरफ से ही खेलते हुए नजर आएंगे। और उसके बाद गाइस Northeast United FC की तरफ से ही एक और अपडेट्स निकल कर आए हैं जो जुड़े हैं भाई उनका न्यू फॉरेनर्स के बारे में। तो गाइस Northeast United FC यहाँ पर साइन करने वाले हैं एक गुइनियन इंटरनेशनल striker को, जिसका नाम है भाई इद्रिसा सिल्ला। गुइनिया से बिलोंग करते हैं, एज ए सेंटर फॉरवर्ड यानी कि striker के पोजीशन में ये खेलते हैं और इनका एज है 29। इन्होंने जैसे अपना क्लब करियर का शुरुआत किया था फ्रांस के अंदर एफसी लिमन्स का बी टीम के तरफ से और उसके बाद फ्रांस का थर्ड टायर लीग के अंदर इन्होंने एफसी बास्तिया और लिमन्स एफसी का मेन टीम के तरफ से भी इन्होंने खेला है। उसके बाद इंग्लिश चैंपियनशिप के अंदर भी इन्होंने क्वींस पार्क रेंजर्स एफसी की तरफ से खेला है। और इसके अलावा Belgium first tier Jupiler Pro League के अंदर भी इन्होंने आरएससी एंडरलेस, केबी ओस्टेंडे और जुल्टे वारेगाम एफसी की तरफ से बहुत सारा मैचेस खेला है। उसके बाद जुपिलर प्रो लीग का प्लेऑफ्स के अंदर 16 मैचेस, यूएफा चैंपियंस लीग का क्वालिफिकेशन राउंड्स और यूरोपा लीग के अंदर भी इन्होंने बहुत सारा मैचेस खेल चुका है।
वही अगर इनका इंटरनेशनल करियर देखा जाएगा तो इन्होंने गुइनिया नेशनल टीम की तरफ से टोटल 28 मैचेस खेला है इंटरनेशनल करियर के अंदर, जहां पर उन्होंने पांच गोल्स भी लगाया है। तो गाइस इद्रिसा सिल्ला का यहाँ पर मार्केट वैल्यू है लगभग सात करोड़ इंडियन रुपीस और इनका मार्केट वैल्यू के हिसाब से ये उतना भी हाई प्रोफाइल स्ट्राइकर नहीं है। एंड गाइस इसके अलावा इनका करियर स्टैट्स भी उतना ज्यादा खास नहीं है। तो गाइस फिलहाल के लिए इद्रिसा सिल्ला एक फ्री एजेंट है और अब Northeast United FC इनको अगले सीजन के लिए साइन करने के लिए बहुत ही नजदीक आ चुका है। एंड गाइस रिपोर्ट्स के लिहाज पर अगर देखा जाए तो Idrissa Sylla Northeast United FC का न्यू स्ट्राइकर बन सकते हैं अगले सीजन में। चलिए यहाँ पर अब देखने के बाद ये होंगे कि Northeast United FC इनके ऊपर अब क्या एक्शन लेते हैं और आगे जाकर इसके बारे में अपडेट्स क्या निकल कर आते हैं। और कुछ भी अगर अपडेट्स निकल कर आते हैं तो मैं आप लोगों को जरूर इन्फॉर्म कर दूंगा और उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। उसके बाद गाइस हमारा अगला अपडेट्स निकल कर आए हैं बेंगलुरु एफसी का स्पेनिश मिडफील्डर नीली पार्दोमो के बारे में। तो गाइस नीली पार्दोमो जो कि एक 26 वर्षीय स्पेनिश अटैकिंग मिडफील्डर है और लास्ट ईयर जनवरी ट्रांसफर विंडो के अंदर ये बेंगलुरु एफसी में आया था और आईएसएल सीजन सिक्स के अंदर बेंगलुरु एफसी की तरफ से ये छह अपीयरेंस भी किया है। लेकिन गाइस आप यहाँ पर अगले सीजन के अंदर ये खिलाड़ी बेंगलुरु एफसी की तरफ से खेलते हुए नहीं नजर आएंगे क्योंकि नीली पार्दोमो एक Greece secondary club APO Levadiakos FC में ऑफिशियली कंफर्म साइनिंग कर लिया है एक साल का डील में। और उसके बाद चलिए बात कर लेते हैं East Bengal FC के बारे में। तो गाइस East Bengal FC यहाँ पर साइन कर सकते हैं शिलोंग लाजोंग एफसी से एक यंग टैलेंट को जिसका नाम है भाई लाल रोहलुआ फनाई। तो गाइस लाल रोहलुआ फनाई एक 20 years old young Indian defensive midfielder है और इन्होंने अपना यूथ करियर आइजोल एफसी और शिलोंग लाजोंग एफसी का अंडर 16 और अंडर 18 टीम के साथ बिताया है। और उसके बाद गाइस शिलोंग लाजोंग के तरफ से इन्होंने आई लीग के अंदर भी टोटल 29 मैचेस खेला है। तो यहाँ पर गाइस लाल रोहलुआ फनाई भी एक काफी टैलेंटेड यंगस्टर है और इनको अब यहाँ पर साइन कर सकते हैं East Bengal FC. लेकिन गाइस यहाँ पर कंफ्यूजन यह है कि East Bengal लाल रोहलुआ फनाई को मेन टीम में शामिल करेगा या फिर रिजर्व टीम में भेज देगा, वो पूरी तरीके से डिसाइड करने वाले हैं उनका न्यू हेड कोच। चलिए यहाँ पर अब देखने के बाद ये होंगे कि इसके बारे में आगे जाकर क्या अपडेट्स निकल कर आते हैं। और आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छे लगे तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर कर देना, जितना हो सके उतना इस वीडियो को शेयर कर देना। कोई भी जानकारी के बारे में अगर आप लोगों के अंदर कुछ भी कंफ्यूजन है तो मुझे कमेंट करके जरूर पूछना। और आईएसएल 2021 से रिलेटेड हर एक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में जुड़ी बेल आइकन को भी ऑल पर सेट कर लेना। तो फिर मिलेंगे अगले एक नए और इंपॉर्टेंट इंडियन फुटबॉल एपिसोड के साथ, और तब तक के लिए बाय बाय।